हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर अपन मानव नेत्र के बारे में कंप्लीटली अच्छे से पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले टॉपिक आता है मानव नेत्र, तो बात आती है सबके सामने कि भाई मानव नेत्र होता क्या है। तो दोस्तों, मानव नेत्र है ये शरीर का एक ऐसा अंग है जो विभिन्न उद्देश्यों से प्रकाश की प्रतिक्रिया करता है। आंख वो इंद्रिय है जिसकी सहायता से अपन लोग देखते हैं और मानव नेत्र लगभग एक करोड़ रंगों का जो अंतर है वो कर सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर। दूसरी बात, विभिन्न उद्देश्यों से प्रकाश के रंगों की जो प्रकाश है उसकी प्रतिक्रिया करता है। ठीक है, अब इसकी सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों बात यहाँ पर अपन बात कर लेते हैं इसकी व्यास की। तो जो मानव नेत्र होता है उसका व्यास होता है 2.5 सेंटीमीटर। ठीक है गाइस, त्रिज्या की बात करें तो 1.25 सेंटीमीटर त्रिज्या होगी। ठीक है, ये थी इसके बारे में अपडेट। ध्यान रखना यहाँ पर मानव नेत्र शरीर का वो अंग है जो प्रकाश की प्रतिक्रिया करता है। ठीक है, देखने में काम में आती है और ये सबको पता है, और इसके साथ में ये एक करोड़ रंगों का अंतर कर सकता है। इसके बाद में सब टॉपिक अपन अच्छे से देखने वाले हैं। यहाँ पर आपके सामने सबसे पहले मानव नेत्र की संरचना, पहले अच्छे से अपन मानव नेत्र की संरचना के बारे में पढ़ लेंगे और इसमें बता दूंगा कि आपके कौन-कौन से क्या-क्या पार्ट्स है और फिर उन स्पेशली जो इसकी पार्ट्स है उसके बारे में अपन बात करेंगे। ठीक है गाइज, बात करते हैं मानव नेत्र की संरचना की। तो ये गोले के आकार का होता है, आपको भी पता है, सबको पता है। ठीक है, किसी वस्तु से आती हुई प्रकाश की किरण हमारी आंखों में, आंखों के लेंस के द्वारा प्रवेश करती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको यहाँ पर दिखाई भी दे रहा होगा, ये है आंखों का लेंस। तो इसके द्वारा अपनी आंखों के अंदर प्रकाश की किरण प्रवेश करती है। अब देखो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक मज़ेदार बात सुना देता हूँ। आप किसी वस्तु को देख कब पाते हो, सबसे इंपॉर्टेंट बात। जैसे ये अपनी आंखें, इसके सामने ये वस्तु है, अपन देख कब पाएंगे? जब कोई प्रकाश की किरण इस पर टकरा के फिर आपके आंख के अंदर आएगी ना, तभी आप, आप, आप देख पाओगे। ऐसा नहीं कि आपके आंख से किरण निकली और फिर टकराई, नहीं, सूर्य की प्रकाश की किरण इस वस्तु से टकराएगी और फिर आपके आंख में जाएगी ना, तभी आप इसे देख पाओगे। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। ठीक है, अब होता क्या है, प्रकाश की किरण आपके ये लेंस है, इस लेंस से होकर आपके आंखों के अंदर प्रवेश करती है, ये बताया हुआ है। और कहाँ पर प्रतिबिंब बनाती है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर पूरी पूरी अपडेट आपको अच्छे से समझाऊंगा। देखो प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है, यहाँ से आंखों की किरण, जो प्रकाश की किरण है ना आपके, यहाँ से दो किरणें आएगी और जहां पर बनेगा दोनों ही मिक्स होगी। कहाँ पर होगी, फिक्स है आंखों के रेटिना या दृष्टिपटल बोल सकते हो, रेटिना भी बोलते हैं इसको, दृष्टिपटल भी बोलते हैं। इसके ऊपर बनती है तभी आप देख पाओगे, ठीक है। अगर इससे पहले या बाद में बनता है तो वो दृष्टि रोग आ जाता है, ठीक है, लेकिन इसके ऊपर फिक्स बनता है तभी आप उसे देख पाते हो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो यहाँ पर ध्यान रखना, क्या रेटिना या फिर दृष्टिपटल इसको बोलते हैं पीछे वाले पार्ट को, ठीक है, जहाँ पर आपका जो प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देखो दृष्टिपटल एक प्रकाश का प्रकाश संवेदी पर्दा होता है, तो एक प्रकार का देखो यहाँ पर देखो ये है ना, ये पार्ट्स यहाँ पर आपको अच्छे से बता दूं, देखो ये पार्ट्स रेटिना ये दृष्टिपटल बोलते हैं ना, ये बिल्कुल प्रकाश संवेदी पर्दा होता है और इसके ऊपर ही जो प्रतिबिंब है वो बनता है। जो भी प्रकाश की किरण आती है इसके ऊपर जो यहाँ पर लेंस से अपवर्तित होने के बाद में यहाँ पर उसका प्रतिबिंब बनता है, वो रेटिना बनता है। और रेटिना बनने पर प्रकाश संवेदी पर्दा होता है, ये ये जो भी संदेश होता है उसको पढ़ लेता है, ठीक है, और फिर आगे ये तंत्रिकाओं के द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचाने का कार्य करता है, ठीक है दोस्तों। अब देखो जो कि आंखों के पृष्ठ में भाग होता है और उसके बाद में क्या है, दृष्टिपटल रेटिना प्रकाश सुग्राही कोशिकाओं द्वारा प्रकाश तरंगों के संकेतों को मस्तिष्क तक भेजता है। तो क्या है, यहाँ से इस पे जैसे ही प्रतिबिंब बनेगा उसको प्रकाश संवेदी देखो संवेदी पर्दा होता है तो ये अच्छे से इसको पढ़ लेता है क्या मैटर है, उसको आगे ये जो यहाँ पर प्रकाश तरंग है उनके रूप में इसको मस्तिष्क को भेजता है और मस्तिष्क उसको जैसे यहाँ पर सब कुछ उल्टा बनता है, ठीक है, मस्तिष्क उसको सीधा करके अच्छे से पढ़ लेता है और अपन को समझ में आ जाता है। ये ध्यान रखना, यहाँ पर जो अपना प्रतिबिंब बनेगा ना वो उल्टा बनेगा, ठीक है, तो वो उल्टा और वास्तविक बनता है, वो आगे मस्तिष्क में जो तरंगे है प्रकाश तरंगे उनके द्वारा जाता है और वहां पर मस्तिष्क उसको पढ़ता है, देखता है, ठीक है। कुल मिला के आंखों द्वारा किसी वस्तु को देखा जाना एक जटिल प्रक्रिया है। तो आपको भी यहाँ पर पता चलेगा कि भाई कितनी जटिल प्रक्रिया है, तो वो सारी सारी आपको अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है दोस्तों। अब आपको यहाँ पर पहले मैं बता देता हूँ थोड़ा सा, जैसे आपको थोड़ा बहुत लेंसों के बारे में नॉलेज होगा उसके बारे में भी एक वीडियो बना के आपको लेंसों के बारे में भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। यहाँ पर देखो क्या होता है लेंसों के बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर अपडेट दे देता हूँ। देखो ये है उत्तल लेंस, ठीक है, उत्तल उल्टा बनाता है और वास्तविक बनाता है, सबसे इंपॉर्टेंट ये दो ध्यान रखना, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ से प्रकाश की किरण है, एक यहाँ से आएगी, एक यहाँ से आएगी, इसके अंदर जाएगी, तो अपन को पता है लेंस अपवर्तन का कार्य करता है, अपवर्तित होकर थोड़ी सी नज़दीक आएगी और यहाँ पर जो रेटिना दृष्टि पटल है यहाँ पर प्रतिबिंब बनता है और यहाँ पर ये अच्छे से पढ़ लेता है और पढ़ने के बाद में इसको भेज देता है मस्तिष्क के पास में। मस्तिष्क इसको जैसे उल्टा और वास्तविक होता है तो वापस उल्टे को सीधा करके अच्छे से देख लेता है। तो अपन की ये प्रक्रिया होती है। अब यहाँ पर देखो नेत्रोद वगैरह ये सारा क्या मैटर है, देखो यहाँ पर देखो दोस्तों, ये जो अपना नेत्र है ना, ये नेत्र लेंस आप उत्तल लेंस भी बोल सकते हो, क्रिस्टलीय लेंस भी बोल सकते हो, ठीक है। ये बीच में लेंस होता है। अब देखो लेंस है, लेंस है ना, इनके बीच में ये पेशियाँ होती है, इनको पक्ष्माभी पेशियाँ करती है। ये पेशियाँ क्या करती है, लेंस को छोटा बड़ा भी करती है, ठीक है ना। कभी कभी देखो अपन लोग एकदम से धूप के अंदर से एकदम से अंधेरे के अंदर जाते हैं तो अपन को एकदम दिखना बंद हो जाता है। तो वो क्या होता है, एकदम से जाते हैं ना तो इनको संकुचित करने और फैलाने में थोड़ा टाइम लगता है, उसकी वजह से ऐसा होता है, ठीक है गाइज। अब बात करें नेत्रोद की, तो यहाँ पर जो ये ना, ये ये जो है नेत्रोद है, और उसके बाद में ये देखो आंखों की पुतली है यहाँ पर, ठीक है। परितारिका इसके पास का जो व्हाइट वाला पार्ट है उसको बोलते हैं, और स्वच्छ मंडल है जो यहाँ पर जो पार्ट है, सॉरी ये, ये सब उसमें पिक के अंदर आपको आगे पिक्चर है उसके अंदर बता दूंगा स्वच्छ मंडल के बारे में, ठीक है। सारी सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर दे देता हूँ। अब देखो यहाँ पर देखो स्वच्छ या मंडल या कर्णिका, नेत्र के सामने उभरे हुए पारदर्शी भाग को कर्णिका कहते हैं। देखो आपके पास में आंखों के पास में ये देखो उभरा हुआ भाग है, इसको कर्णिका कहते हैं। प्रकाश कर्णिका से होकर नेत्र में प्रवेश करता है तथा प्रकाश का अधिकांश अपवर्तन कर्णिका के पश्चिमी भाग से होता है। तो प्रकाश ज्यादातर अपवर्तन यहीं से ही प्रकाश का होता है और यहीं से प्रकाश अपनी आंखों के अंदर प्रवेश करता है। अब बात करें परितारिका, देखो आंखों के पास में अपने देखो एक ब्लैक होल होता है और एक व्हाइट वाला, उसके बीच में जो ये पार्ट है इसको अपन परितारिका बोलते हैं। परितारिका एक पतला गोलाकार और गहरे रंग का पेशीय डायफ्राम होता है जो स्वस्थ मंडल के पीछे रहता है। देखो यहाँ पर जो स्वस्थ मंडल है ना वो पूरा का पूरा इसके आगे की परत होती है, ठीक है। जो इसके अंदर आगे वाले पार्ट है वो सारे इसके अंदर है, तो यहाँ पर क्या है स्वस्थ मंडल के पीछे की साइड ये पार्ट है और इसी से होकर जो प्रकाश है वो आगे प्रवेश करता है। परितारिका पुतली के आकार को नियंत्रित करती है ताकि रेटिना एक प्रकाश की आवश्यक एवं सही मात्रा पहुंच सके। परितारिका रंगों के द्वारा ही किसी व्यक्ति की आंखों का विशेष रंग होता है या निर्धारित होता है। तो देखो कुछ लोगों की आंखें भूरी होती है तो कुछ की थोड़ी सी अलग, हर किसी के, तो ये इस जो परितारिका ही का ही रंग होता है उसी की वजह से आंखों का रंग अलग अलग होता है, ठीक है गाइज। अब अगला पार्ट पुतली। पुतली देखो यहाँ पर बीच में ब्लैक वाला पार्ट है, अच्छे से आप पिक से भी अच्छे से देख पाओगे, ये बीच वाला पार्ट है ब्लैक वाला, इसको पुतली बोलते हैं। परितारिका बीच में एक गोल छेद के जैसा होता है जिसकी पुतली कहते हैं। पुतली आंखों में प्रवेश करने वाली प्रकाश की किरणों को नियंत्रित करती है ताकि प्रकाश की सही मात्रा दृष्टि पटल पर पहुंच सके और मनुष्य को पुतली गोलाकार होती है। सबसे तो ये क्या करती है, निर्धारित करती है प्रकाश की मात्रा को, जिससे क्या होगा ज़्यादा मात्रा में प्रकाश नहीं चाहिए और अच्छे से आपकी जो आप जो चीज़ देख रहे हैं वो अच्छे से उसका प्रतिबिंब आपके रेटिना पर बन सके, ठीक है गाइज। उसके बाद में बात करें अभिनेत्र लेंस, यानी अपने आंखों का लेंस, यानी उत्तल लेंस या क्रिस्टल लेंस बोल सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो आंखों का लेंस अभिनेत्र लेंस अन्य लेंसों का तरह ही होता है। आंखों में पारदर्शी द्वि उत्तल लेंस होते हैं जो रेशेदार अवले, तो देखो द्वि उत्तल लेंस इधर और इधर, इन दोनों को मिला के अपन बोल सकते हैं, ठीक है गाइज। अब यहाँ पर देखो जो किससे बनता है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, रेशेदार अवलेह से जैसे पदार्थों से बनता है, फाइबर जेली बोल सकते हैं, ठीक है। अभिनेत्र लेंस परितारिका के नीचे, ठीक नीचे उपस्थित होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो उस पिक के अंदर मैंने आपको बताया था शुरुआती पिक के अंदर, ठीक है। अभिनेत्र लेंस किसी भी वस्तु से आती हुई प्रकाश की किरणों को अपवर्तित कर उसका उल्टा और वास्तविक प्रतिबिंब रेटिना पर बनाता है। तो आपको बताया था ना क्या होता है, उल्टा और वास्तविक बनाता है, ठीक है, और उसको आगे और ये रेटिना पर बनता है और रेटिना से आगे जो तरंगों के रूप में, प्रकाश तरंगों के रूप में आगे मस्तिष्क को भेजा जाता है और मस्तिष्क उसको अच्छे से पढ़ता है। अब बात करते हैं दृष्टिपटल यानी रेटिना की बात कर लेते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट रेटिना। तो यहाँ पर दोस्तों दृष्टिपटल रेटिना आंखों के पीछे का भाग होता है, आपको सबसे पीछे का पार्ट बताया था जिसपे प्रतिबिंब बनता है। जैसे अपन ने ये आंख बना दी तो ये आंखों का सबसे पीछे वाला पार्ट होता है जिसपे प्रतिबिंब बनता है, वो रेटिना है। आंखों के अंदर पीछे का भाग, पिछले भाग है, वो रेटिना कहते हैं। रेटिना एक सूक्ष्म झिल्ली होती है, ये एक झिल्ली नुमा होती है जिसमें बहुत बृहत संख्या में प्रकाश सुग्राही कोशिका होती है। रीजन क्या है दोस्तों, प्रकाश सुग्राही कोशिका नहीं होगी तो यहाँ पर जो भी प्रतिबिंब बनेगा उसको ये लोग अच्छे से पढ़ नहीं पाएंगे और आगे संदेश नहीं भेज पाएंगे। इसी वजह से प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं होती है और ये प्रकाश सुग्राही कोशिका विद्युत सिग्नल उत्पन्न करती है। तो जैसे ही यहाँ पर बनेगा प्रतिबिंब तो ये विद्युत सिग्नल उत्पन्न कर दीजिए और किसी वस्तु से आती हुई प्रकाश किरणें अभिनेत्र लेंस द्वारा अपवर्तन के पश्चात रेटिना में प्रतिबिंब बनाता है। तो यहाँ पर क्या बताया, जैसे ही आ, आपको पता है लेंस ये रहा, ठीक है, और अच्छे से बता देता हूँ आपको। जैसे आपको पता है लेंस है यहाँ पर, ठीक है, तो जैसे यहाँ से और यहाँ से प्रकाश किरणें आएगी तो ये लेंस है, ये क्या करता है, इसको अपवर्तित करता है। अपवर्तन के बाद में ये रेटिना पर बनती है, ठीक है, प्रतिबिंब, यही यहाँ पर बताया हुआ है। और पर रेटिना पर प्रतिबिंब बनते ही उसमें वर्तमान प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं प्रदीप्त होकर सक्रिय हो जाती है तथा विद्युत संकेतों को उत्पन्न करती हैं। ये विद्युत संकेत दृक तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचा दिए जाते हैं। मस्तिष्क इन संकेतों की व्याख्या करता है तथा अंततः इन सूचना को संसाधित करता है जिससे वो वस्तु, हम किसी वस्तु को देख पाते हैं। तो आपको पहले ही मैंने अच्छे से बता दिया था होता क्या है, आपको एक बार फिर बता देता हूँ। यहाँ पर आपके सामने, यहाँ पर देखो होगा क्या, यहाँ पर आपको थोड़ा सा पॉइंटर के द्वारा बता देता हूँ। देखो ये आपको पता है क्या है, लेंस, ये क्या है, रेटिना, यहाँ से दृक तंत्रिकाएं, ठीक है। अब होता क्या है अपन को पता है, प्रकाश की किरण दो आएगी, यहाँ से अपवर्तित होके यहाँ पर दोनों ही मिलेगी, मतलब रेटिना पर प्रतिबिंब बनेगा। यहाँ पर अपन को पता है प्रकाश संवेदी यहाँ पर कोशिकाएं होती है वो क्या करती है, विद्युत संकेत उत्पन्न करती है और वो विद्युत संकेत यहाँ से होके माइंड में जाते हैं, मस्तिष्क के अंदर जाते हैं। मस्तिष्क उसको क्या करता है, सीधा करता है। अपन को पता है क्या होता है, उल्टा और वास्तविक होता है, तो उसको सीधा करके मस्तिष्क उसको देख पाता है। तो ये पूरी प्रक्रिया होती है। अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। इसके बाद में बात करते हैं समंजन क्षमता क्या है। अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वो अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन या समंजन क्षमता कहती हैं। देखो दोस्तों, कभी क्या भी क्या होता है, अपन दूर की वस्तु को देख पाते हैं, कभी कभी नज़दीक की वस्तु को देख पाते हैं। तो उसके लिए क्या हो गया, उन वस्तुओं को देखने के लिए जो अपनी फोकस दूरी होती है उसको आ, क्या बोलते हैं, उसको समायोजित करना जरूरी होता है और उसी करने की क्षमता को ही अपन समंजन क्षमता कहते हैं। अभिनेत्र लेंस की समंजन क्षमता एक निश्चित सीमा तक ही होती है, क्योंकि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी एक निश्चित सीमा से कम नहीं हो सकती। यह न्यूनतम दूरी आंख से 25 सेंटीमीटर है, मतलब कि आपका ना 25 सेंटीमीटर से कम फोकस दूरी नहीं हो सकती। ठीक है, तो अब क्या होगा, तो उस कंडीशन में आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं, 25 सेंटीमीटर से अगर नज़दीक कोई वस्तु आप अपने आंखों के 25 सेंटीमीटर तक इससे भी कम नज़दीक लेके आओगे तो आप उस वस्तु को देख नहीं पाओगे। ये बहुत ही जरूरी चीज़ है, इसे अपन जो अपन निकट बिंदु भी कहते हैं। ठीक है गाइज, तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो समंजन क्षमता है वो 25 सेंटीमीटर से अनंत तक हो सकती है, मतलब जो आपकी फोकस दूरी है वो 25 सेंटीमीटर से अनंत तक हो सकती है। ठीक है गाइज, अब यहाँ पर आपको समंजन क्षमता समझ में आ गया होगा क्या है, जो फोकस दूरी है उसको समायोजित करने की क्षमता को अपन बोलते हैं समंजन क्षमता। ठीक है, उसके बाद में सुदर्शन दर्शन की अल्प दूरी, मतलब किसी वस्तु को आप स्पष्ट रूप से देख सकते हो उसकी न्यूनतम दूरी या नेत्र की निकट बिंदु। तो ये कौन सा होता है आपको भी पता है, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देखो जैसा कि अपन सब जानते हैं कि यहाँ पर मैंने बता दिया कि 25 सेंटीमीटर से अगर नज़दीक लाएंगे तो अपन नहीं देख पाएंगे, तो वही न्यूनतम दूरी है, मतलब 25 से नज़दीक लाएंगे तो अपन स्पष्ट रूप से नहीं देख पाएंगे। तो वो निकटतम दूरी जहां तक अपन स्पष्ट रूप से उसके वस्तु को देख सकते हैं उसको अपन बोलेंगे अल्पतम दूरी या निकट बिंदु। वो कितना होगा, 25 सेंटीमीटर। ठीक है, इसके बाद में बात करें दूर बिंदु, तो दूर बिंदु अनंत तक अपन स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या होगा, मानव नेत्र के लिए दूर बिंदु अनंत दूरी है। ठीक है, अतः एक सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से अनंत दूरी तक रखी वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता हैं। तो ये जो टॉपिक था आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों मैंने आपको बताने की कोशिश की मानव नेत्र के बारे में, इसकी संरचना के बारे में, इसके जो भी पार्ट्स थे उसके बारे में सारी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है। दोस्तों एक बार समझ नहीं आया तो एक बार अच्छे से रिपीट कर लेना शांत तरीके से। मैंने पूरी पूरी अपनी कोशिश की है कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। फिर भी दोस्तों कोई भी डाउट रह जाता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, देखो यहाँ पर, और इसके अलावा यहाँ पर भी इंस्टाग्राम चैनल का आईडी दे रखी है। आपको सिंपली इंस्टाग्राम जाना है, फॉलो करके मैसेज डाल देना है तो मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छे से समझ में आ गई। तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर ले, जिससे उनको भी अच्छे से ये जानकारी समझ में आ जाए, वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। और इसके अलावा आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और भी कोई टॉपिक चाहिए तो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके दोस्तों वीडियो के नीचे लाल कलर बटन है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे मेरा भी हौसला अफजाई हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो मिलते हैं ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।